तो यहां पर AirTel भी सो कर रहा है तो यह देखिए इसमें inbuilt camera है और यहां पर Facebook, WhatsApp, Twitter तो memory card में मैंने कुछ photos, videos और music रखा है दोस्तो मेरे चैनल पर एक request आ रहा था कि मैं एक ऐसा smartwatch का review करूँ जिसमें sim card और microSD card डोनों डाला जा सके और जिसमें एक camera भी हो तो इसलिए आज मैं आपके लिए लाया हूँ एक ऐसा smartwatch जिसमें camera भी है और इसमें आप sim card डाल सकते हैं और microSD card भी डाल सकते हैं जो अलरड़ी मैंने पहन के रखा है यह वाला तो इसको आप as a mobile phone भी यूज़ कर सकते हैं इसको bluetooth से connect करने का जुरुत नहीं है जैसे normally जो smartwatch होते हैं उनको अपने phone के साथ connect करना पड़ता है उसके बाद ही आप calling कर पाते हैं लेकिन इसमें जो की sim card डला हुआ है तो इससे ही आप call कर सकते हैं और जो की इसमें camera है तो आप इससे photo भी ले सकते हैं और इसका दाम भी जैदा नहीं है यह आपको मिल जाएगा 8.99 रुपीज या फिर 9.99 रुपीज पे और यह आता है warranty के साथ लेकिन क्या आपको यह वला smartwatch लेना चाहिए या फिर normally जो bluetooth calling बाले smartwatches आते हैं बो लेना चाहिए तो वो सब जानने के लिए इस वीडियो को आपको आखरी टक देखना पड़ेगा क्योंकि मैं आज इस smartwatch का unboxing and review करने बाला हूँ और आपको मैं बताऊंगा कि यह आपको लेना चाहिए कि नहीं तो यह हो गया इस smartwatch का box और यहाँ पे लिखा है DJ09 जो कुछ भी लिखा हो सकता है लेकिन जो smartwatch होता है सेम ही होगा तो इसमें अलग-अलग color मिलता है gold, silver, black उसके बाद यहाँ पे इस side में कुछ features लिखा हुआ है जैसे कि इसमें आपको pedometer मिलेगा sleep monitoring मिलेगा, camera मिलेगा, compass मिलेगा internet browsing कर सकते हैं gallery है, file manager है, call recorder है SMS messages है, alarm है, calculator है, bluetooth है music play कर सकते हैं, phone book है, camera है, phone dialer है और bluetooth dialer है मतलब इतने कम दाम पे इसमें इतने चरह features है ऐसा बोला है और उपर में यहाँ पे लिखा है charge before use तो इसको charge करना पड़ेगा, चलिए करते हैं unboxing तो सबसे उपर मिला है warranty card उसके बाद यहाँ पे आपको 50 रुपीज का cashback मिलेगा और उसका terms and condition लिखा हुआ है उसके बाद यह बला हो गया user guide उसके बाद इस pouch में है इसका charging cable और इसका battery तो जो cable है, वो USB to micro USB है जो battery है, वो 380 mAh इसका है तो इसको लगाना पड़ेगा उसके बाद यह बला हो गया smartwatch तो चले इसको निकलते हैं तो यह हो गया smartwatch यह देखिए तो इसका जो screen है, square size में आता है और इसका जो main feature है camera तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसमें inbuilt camera भी है जो strap है, वो silicon का नहीं है, plastic का है इतना smooth नहीं है, फिर भी काम चल जाएगा तो यह हो गया इसका उपर का हिस्सा उसके बाद यह बला हो गया नीचे का हिस्सा यहाँ पे speaker का यह vent है और यहाँ पे यह micro USB charging input है तो चलिए अभी इसमें battery डाल लेते हैं battery को डालने के लिए यह बला जो पीछे का धक्कन है इसको खोलना पड़ेगा देखिए खुल चुका है तो यहाँ पे आपको SIM card slot और micro SD card slot भी मिलेगा तो सबसे पहले आपको micro SD card और SIM card डालना पड़ेगा तो देखिए micro SD card चला गया है अभी SIM को डालना पड़ेगा तो मैंने डाल दिया है अभी बैटरी को लालना पड़ेगा तो बैटरी भी चला गया है अभी धक्कन को close करेंगे और अभी इसको चार्ज करना पड़ेगा तो अभी इसको एक mobile charger पर लगा के चार्ज कर सकते हैं तो यह देखिए अभी चार्ज होना शुरू हो गया है और यह बहुती जली चार्ज होता है और इसका बैटरी बेकप है बहुत 12 आवर्स का होता है तो इसलिए आपको इसको हर रात को चार्ज करना पड़ेगा क्योंकि इसका बैटरी है सिर्फ 380 में इसका है तो अभी ये smart watch full charge हो चुका है और time लगा 30 minute तो चलिए अभी इसको on करते हैं तो अभी ये on हो चुका है और ये जो screen है ये इसका home screen है और यहाँ पर मैंने जो sim लगाया था airtel का sim लगाया था तो यहाँ पर airtel भी so कर रहा है और यहाँ पर network भी दिखा रहा है और उपर मैं battery level दिखा रहा है और यहाँ पर dialer है तो अभी यहाँ से मैं अगर dial करूँगा तो इससे call चला जाएगा तो इस smart watch का जो ये home screen है ये पहले पहले जो color mobile phones आते थे उस type का है और इसका interface भी वेसा ही है और इसका menu भी वेसा ही है लेकिन इसका जो screen है बहुत आशा screen है ये सब menus आप देख सकते हैं तो menus पे क्या-क्या है मैं आपको दिखा दूँगा उससे पहले ये जो home screen है यहाँ पे जो time दिखा रहा है वो गलत दिखा रहा है और date year भी गलत दिखा रहा है उसको आपको change करना पड़ेगा उसके लिए menu पे जाके आपको settings पे जाना पड़ेगा और settings पे phone settings है उसके बाद time and date है उसके बाद set time and date तो यहाँ से आपको time and date को change करना पड़ेगा तो ये देखिए मैंने date को change कर लिया है तो ये वाला जो home screen है इसको आप change भी कर सकते हैं चेंज करने के लिए यह वहला जो बटन है इसको एक बार डबाना पड़ेगा तो यहाँ पर आपको टीन अलग-अलग watch faces मिलेंगे और default पर जाने के लिए इसको long press करना पड़ेगा और यह default watch face आ जाएगा तो चलिए अभी चलते हैं menu पे तो menu पे आपको मिलेगा messaging, calendar, bluetooth music, call logs, bluetooth settings, calculator, camera, image gallery, settings, profiles, pedometer, remote camera, alarm, file manager और यहाँ पर facebook, whatsapp, twitter और browser भी दिया हुआ है तो वो चब चेक करेंगे कि चलता है कि नहीं तो सबसे पहले देखते हैं messaging को तो सबसे पहले यह वहला हो गया messaging मतलब SMSS आप यहाँ से देख सकते हैं देखिए मेरे SIM पे यह सब messages आया है यह मैंने recharge किया था उसका message है तो message यहाँ से आप देख सकते हैं और message write भी कर सकते हैं और send भी कर सकते हैं उसके बाद यहाँ पर audio profile है general, silent, meeting, outdoor वो सब अलग-अलग profiles है जैसे phone पे होता है उसके बाद यह बाद pedometer है आपके steps को count करेगा उसके बाद calendar आपको मिलेगा उसके बाद call logs तो यहाँ से आप dial calls, receive calls और miss calls देख सकते हैं उसके बाद Bluetooth settings है, calculator है उसके बाद यह बाद होगी है camera तो यह देखिए, इसमें inbuilt camera है जो बाद के smart watches पे नहीं होता है तो photo लेने के लिए बीच में जो icon है उसको tap करना पड़ेगा और photo capture हो जाएगा लेकिन इस camera से आप video recording नहीं कर सकते हैं और इसका जो image quality है बहुती घटिया है, मतलब इससे जो photos आएंगे वो 320 resolution का होगा तो आप देख सकते हैं यह सब photos मेंने लिया था और बहुती खरब quality का है मैं side में आपको इसका original images दे दूँगा ताकि आप देख सके कि कितना खरब है लेकिन अगर आप इसमें photos डाउनलोड करके रखेंगे तो वो सब clear आता है तो चलिए अभी इसका फाइल मेंने जा रहा है वहाँ पे चलते हैं तो यह देखिए memory card सो कर रहा है तो memory card में मैंने कुछ photos, videos और music रखा है तो चलिए सब से पहले देखते हैं pictures तो यह सब pictures मेंने डाउनलोड किया है तो जो downloaded pictures है वो clear आते हैं यह सब होगी है downloaded pictures तो चलिए अभी इसमें गणा बजा कर रखते हैं तो जाएंगे my music पे तो यहाँ पे मैंने दो गणा रखा है चलिए इसको बजा कर देखते हैं तो इस watch पे आप mp3 file play कर सकते हैं लेकिन इस watch का जो volume है बहुत ही काम है तो चलिए अभी video भी play करके देखते हैं कि play होता है कि नहीं तो यहाँ पे मैंने तीन videos दाला है अलग-अलग format पे लेकिन इन में से कोई सा भी play नहीं होता है तो इस watch पे आप video play नहीं कर सकते हैं तो यह था file manager उसके बाद देखते हैं क्या है उसके बाद यहाँ पे facebook है चलिए facebook को on करके देखते हैं तो यहाँ पे facebook play नहीं हुआ whatsapp को देखते हैं तो whatsapp भी play नहीं हुआ उसके बाद twitter देखते हैं तो twitter भी काम नहीं किया अभी internet access करके देखते हैं तो इसमें ये सब ऐसे ही दिया हुआ है ये काम नहीं करता है Facebook, WhatsApp, Twitter और Internet browser काम नहीं करता है ऐसे ही दिया हुआ है लेकिन आप इस smartwatch से call कर सकते हैं इसमें गाना बजा सकते हैं इसमें photos रख सकते हैं और SMS read कर सकते हैं और SMS send कर सकते हैं तो चलिए अभी इसका call feature को देखते हैं इसमें calling करके देखते हैं तो मैं dial कर रहा हूँ अभी तो देखिए मैंने अभी mobile से यहाँ पर call लगाया है और call आ गया है तो मतलब आप mobile से इस watch पे और इस watch से mobile पे call कर सकते हैं उसके लिए इस smartwatch को mobile के साथ connect करने का भी ज़रूत नहीं है लेकिन इस smartwatch का call feature है वो depend करता है इसके network के उपर फिलाल यहाँ पे मेरा network बहुती कम दिखा रहा है आपके जगा पे आप देख लीजिएगा network कैसा है अगर network नहीं मिलेगा तो call होगा ही नहीं तो आप बोलिए क्या आपको यह smartwatch लेना है अगर आपको यह लेना है तो इसको करेदने का best buy link आपको इस वीडियो के description में मिल जाएगा लेकिन मैं यह smartwatch आपको recommend नहीं करता हूँ क्योंकि भले ही यह smartwatch है लेकिन यह इतने काम का नहीं है इसका जो camera दिया हुआ है सिर्फ बोलने के लिए camera है कोई काम का नहीं है और इसमें जो whatsapp, facebook, twitter, internet browsing का बोला था वो सब नहीं होता है सिर्फ आप इससे call कर पाएंगे और SMSS read कर पाएंगे और अगर mobiles के साथ compare करू तो इसमें network ठीक से नहीं आता है तो calling के लिए भी यह इतना अच्छा नहीं है और इसका volume भी बहुत ही काम है और इसका जो battery backup है वो 12 hours का है इतना भी जड़ा नहीं है आपको हर रोज इसको charge करना पड़ेगा तो अगर आप यह लेते हैं तो यह सिर्फ time देखने के लिए काम आएगा तो इसलिए मैं इसको आपको recommend नहीं करता हूँ और इसका जो price से उस हिसाब से यह एक value for money product नहीं है अगर आप और 200-300 रुपया खर्चा करेंगे तो आपको एक branded smart watch मिल जाएंगे तो अगर आपको वो branded smart watch लेना है तो इसको credit का link भी आपको इस video के description में मिल जाएगा तो यह बला मत लीजिए वो बला लीजिए तो आशा करता हूँ दोस्तो आपको आज का video helpful लगा, काम का लगा अगर हाँ तो इस video को like और share कीजिएगा और इस तरह का useful videos देख रहने के लिए मेरे चैनल को subscribe कीजिए तो जल्दी से मिलते हैं एक दूसरे useful video के साथ तब तक के लिए नमस्कार करता हूँ